हाय फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं कि Pdf Ko Dark Print करें कैसे करें। हमारा मेन मोटिव है, हम कोई फ़ोटो या पीडीएफ प्रिंट कर रहे हैं तो हम उसको डार्क करना चाहते हैं, शायद उसमें आपका लाइट फ़ोटो होगा। देखिए, इसके लिए आपको सबसे पहले अपने कंट्रोल पैनल में आना है। कंट्रोल पैनल को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद यहाँ पे आपके पास ऐसा पेज आ जाएगा। हार्डवेयर एंड साउंड में जाना है आपको। यहाँ पे आपको मिलेगा डिवाइस एंड प्रिंटर, इस पे जाना है। विंडोज़ सेवन में भी लगभग सेम ही तरीका है। यहाँ पे आपको जो करना है, देखिए प्रिंटर एंड स्कैनर मेरा ये रहा। प्रिंटर को सिलेक्ट करिएगा, ये रहा मोर डिवाइस प्रिंटिंग सेटिंग, इसमें आइएगा और आपको यहाँ पे जो ऐसा पेज है वो मिल जाएगा। वरना ये पेज आपको पता होगा कहाँ से निकालना है। मैं आपको बताता हूँ कि ये पेज अगर आपको नहीं मिले तो क्या करना है। आपको इस पर राइट क्लिक करना है, आपको मिलेगा प्रिंटिंग प्रेफरेंस, इस पे जाइएगा। जाने के बाद ऐसा पेज आ जाएगा। यहाँ पे आपको मिलेगा मेन पेज सेटअप, तो यहाँ पे आपको पेज मेन ऑप्शन में आना है। इस पे आने के बाद आपको यहाँ पे मिलेगा डिफ़ॉल्ट, आप पहले डिफ़ॉल्ट पे सेट कर दीजिए। फिर यहाँ पे आ रहा है कलर इंस्टेंटली, देखिए यहाँ, फिर यहाँ पे लिखा है कलर इंटेंसिटी, तो यहाँ पे आपको मैनुअल करना है सबसे पहले। अगर आपका फ़ोटो ब्लैक एंड वाइट है तो आप ग्रे स्केल को चालू करिए, सेट ऑप्शन पे जाइए और यहाँ पे आप इसकी ब्राइटनेस को कम ज़्यादा कर सकते हो। ये इसका ब्राइटनेस हो गई और ये इसका कॉन्ट्रास्ट हो गया, तो आप अपने हिसाब से कर सकते हो। मैं इसका ऐसे कर रहा हूँ, देखिए अगर आपका फ़ोटो जो है वो कलर है तो आप इसे बंद कर दीजिए और फिर सेट पे जाइए और देखिए ये पेज आ रहा है। अगर आपको ये पेज यहाँ से ना मिले तो आप कोई जो पीडीएफ है उसे ओपन करिए। यहाँ पे जैसे कि यहाँ पे मैं पीडीएफ करता हूँ ओपन, यहाँ पे एक ये रहा मेरा पीडीएफ, मैं राइट क्लिक करता हूँ इस पर, ओपन विद पे जाते हैं, गूगल क्रोम पे आपको जाना है। गूगल क्रोम पे आपको अपना जो पीडीएफ है ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे देखिए ये मेरा पीडीएफ है, आप डायरेक्ट क्लिक कर सकते हैं कंट्रोल शिफ्ट पी, ऐसी सेटिंग खुल जाएगी। कंट्रोल शिफ्ट पी करोगे ऐसी सेटिंग खुल जाएगी, वरना प्रिंट की कमांड आप दोगे तो आपको यहाँ पे आपको एक बटन मिलेगा नीचे की तरफ कंट्रोल शिफ्ट पी का, देखिए यहाँ पे है, यहाँ पे नीचे है, ये रहा। इसे क्लिक करोगे तो ऐसा पेज आ जाएगा। तो हमको पेज पे आना है, मोर सेटिंग पे जाओगे, मोर सेटिंग पे जाने के बाद देखिए वही पेज फिर से आ गया। मेन ऑप्शन पे जाइएगा, अगर आपका फ़ोटो कलर है तो उसको बंद रखिएगा, यहाँ पे प्रीव्यू कर लीजिएगा। कलर है तो इसे ऐसे रहने दीजिए, मैनुअल पे आइए, सेट ऑप्शन पे जाइए। जैसे कलर फ़ोटो है तो यहाँ पे आप कोई कलर जो हाईलाइट कलर है उसे आप कम ज़्यादा कर सकते हो, जैसे डार्क ऐसे करने को और कॉन्ट्रास्ट ऐसे बढ़ाने को। शायद आप समझ गए होंगे। अगर आपका फ़ोटो ब्लैक एंड वाइट है तो ग्रे स्केल चालू कर दीजिएगा, सेट ऑप्शन पे आइएगा और यहाँ पे मैं इसे इतना कर देता हूँ और इसे इतना कर देता हूँ, ओके कर देता हूँ और ओके कर देता हूँ। फिर यहाँ पे कंट्रोल प्लस पी करते हैं तो यहाँ पे हमारे जो प्रिंट की कमांड है देखिए ये एक्सेप्ट हो जाएगी। देखिए आपको थोड़ा डिफरेंस देखने को मिलेगा, ये थोड़ा सा हाईलाइट हो गया है। तो बाकी आप अपना जो प्रिंट है निकाल सकते हो, मोर सेटिंग पे जाके अपना प्रिंट हाईलाइट कर सकते हो। शायद आप समझ गए होंगे, बस ध्यान रखिएगा अगला प्रिंट निकालने से पहले सेटिंग को नॉर्मल कर लीजिएगा, वरना आपका जो प्रिंट है अगर कोई सही फ़ोटो होगा तो वो ज़्यादा हाई क्वालिटी में यानी उस पर जाएगा। ध्यान रखिएगा इस बात का। तो वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं किसी नई वीडियो में किसी नए टॉपिक के साथ।